दोस्तों सभी महिलाएं जानती हैं कि अपने पती से किसी मुद्दे को लेकर बात करना कितना कठिन काम होता है और खास कर तब ज़्यादा मुश्किल हो जाता है जब आपके पती आपकी किसी भी बात को सुनने के लिए बिल्कुल तयार ना हो तो दोस्तों ऐसे में चलिए आज हम जानते हैं कुछ तरीके जिसे अपनाने के बाद आपके पती भी आपकी बात मानने लगेंगे तो आज का वीडियो हमारा महिलाओं के लिए बहुत ही खास होने वाला है क्यूंकि आज के वीडियो में हम महिलाओं को ऐसे 5 टिप्स बताएंगे जिससे आपके पती आपकी बात मानने को त्यार हो जाएंगे या यूं कहिए कि आपके पती आपकी उंगली पर नाचेंगे तो महिलाओं से रिक्ष्ट है कि आज का वीडियो हमारा आप जरूर देखें क्यूंकि आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही नोलेजवल होने वाला है पसंद आए तो इसे लाइक करें चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें चलिए अब शुरू करते हैं आज का इंट्रेस्टिंग और नोलेजवल वीडियो सबसे पहला टिप्स सही समय देखकर करें बात अपने पती से कहीं भी और किसी भी समय बात करना शुरू ना करें आपको उनके मूद को पहले देखना चाहिए जब आपको वाकूल लगें तब ही आपको उनसे बात करना चाहिए आपको अपने पती के साथ बात्ची शुरू करने के लिए उप्युक्त समय और इस्तान की तलास करनी चाहिए दूसरा टिप्स सीधे मुद्दे की बात करें अगर आपके पती को जल्दी गुस्सा आ जाता है तो आपको अपने पती से सीधे मुद्दे की ही बात करनी चाहिए ज़्यादा गुमा फिरा कर बात करने से बात और भी ज़्यादा बिगड सकती है एदि आप इमानदारी पूर्वक सीधे मुद्दे की बात करेंगी तो आपके पती इसकी सराहना करेंगे आप जिन समस्याओं का सामना कर रही हैं और आप उनसे क्या उमीद रखती हैं इस बारे में बिल्कुल इसपष्ट रहें अगला टिप से आवास की टोन को उपर ना करें अगर आप उनसे बात कर रही हैं तो ख्याल है कि आपके आवास का टोन उपर ना हो ऐसा होने से बात और भी ज़्यादा बिगड़ सकती है अपने पती के करीब बैठें और बहुती शान्त और मुलाइम और मदुर स्वर में बात करें जैसा कि आप आम तोर पर शान्ती पूर्वक करती हैं इससे उनका रवया आपके पुरती थोड़ा साफ्ट रहेगा और अगला टिप से गुस्से में आकर बात ना करें छोटी बात कभी कभी काफी बड़ी हो जाती है ऐसे में इस बात का विशेष ख्याल लखें कि आप गुस्से में आकर बात ना करें ऐसा करने से आपके पती को और भी गुस्सा आ जायेगा फिर आपका उससे बात करना मुश्किल हो जाएगा और लास्ट टिप्स है लोचपूर्ण बेवहार रखें ध्यान रखें कि जिसमुत्ने पर बात हो रही हो उसमें आपके अलाबा आपके पती का भी दृष्टिकूर्ण महत्पूर्ण है उनकी डिमांड्स और चाहतों को सुने और उनके फैसलों के साथ भी फ्लेक्सवल वने रहें केवल अपनी जरूरतों को थोपना सेल्फ फिश है ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए तो ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने इस तरीयों को बहुत ही महत्पूर्ण टिप्स दिये उम्मित करता हूं आज की जानकारी आपको पसंद जरूर आई होगी पसंद आ